हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है फुट कुट्योर में मैं हूँ छेतना पटेल और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक सेंड्विच की रेसिपी आज हम बनाएंगे एपिक पनी सेंड्विच जो बहुती डिलिशेस बनती है तो छलो बनाना शुरू करते हैं कि वह सबसे पहले हमें एक गाड़ी ग्रीन चट्नी बनाएंगे तो इसके लिए मैं ले रही हूं हराल लसून अभी सर्दियों की सीजन है तो हराल लसून इजिली मार्केट में मिल जाता है तो मैंने वो लिया है अगर सीजन नहीं है तो आप सुखा हुआ लसून भी ले सकते और इसे में थोड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लेती हूं तो लसुन को आपको अच्छे से साफ करना है और इसके बाद इसे लेना है और इसकी स्टेम के साथ ही हम लेंगे तो इसे में डाल देती हूं मिक्षर जार में और इसे के साथ में ले रही हूं तीन हरी मिर्शी और यहां पे जो बड़ी वाली और थोड़ी कम स्पाइसी वाली कम तिखी वाली जो मिर्ची आती है वो लेना है और इसका जो बीज है वो मैंने निकाल दिया है और इसे बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है इसी के साथ मैं ले रही हूँ थोड़े से फुदीने के पत्ते उसी के साथ में ले रही हूँ तीखी वाली मिर्ची तो यहाँ पर जो spicy वाली मिर्ची आती है वो लिए है यह मैंने 15-17 पीस लिए है इसी के साथ में ले रही हूँ दो अध्रके टुकडे फे टेबल स्पून मैंने लिया है रोस्टेट चाना एक टीज स्पून रोस्टेट जीना यहां पर में लिए रही हूँक। नमक आधर टेबल स्पून बेशन की सेव ले रही हूं वन फोर्थ कप और इसे के साथ हम लेंगे फ्रेश धनिया तो यहां पर में देड़ कप धनिया ले रही हूं तो इसे भी हम मिक्षर जार में डाल देंगे इसे के साथ इसमें एक निम्बू का रज डाल देते हैं तो यहां पर मैं वन फोर्थ कप जीतना आइस वाटर डाल रही हूं इससे क्या होगा हमारी जो चट्नी है वो एकदम हरे रंखी बनेगी और इसे हम बन कर लेते हैं अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं करें ग्रीन चट्नी हमारी रेडि है मैं आपको दिखा देती है किया एकदम गाड़ी चटपती हमाई चटनी रेडी है इसे बॉल में निकाल देते हैं तो अब हम पनीर का मिक्षर तयार कर लेते हैं तो इसके लिए मैं पनीर ले रही हूं और इसे हम ग्रेट कर लेंगे अब हाथ से क्रम्बल करके ले सकते हैं आपको बड़ा बड़ा ग्रेट करना है इहां मैं 2 कप पणी ले रही हूँ इसे ग्रेट करके या तो हाथ से क्रमबल करके भी ले सकते हैं इसमें मैं डाल देती हूँ 5 हल्दी पावडर घनेजीरा पावडर भाफ तीश पून लालमीश पावडर गरम मसाला बारिक कटा हुआ हराधनिया अधा टी स्पून चाट मसाला थोड़ा सा नमक डाल देती हूं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो यह मिक्षर हमारा रेडी है इसे साइड में रख देते हैं अभी जो पनीर वाला मिक्षर है इसमें 2 टेबल स्पून हम गाड़ा दह ही डाल देंगे और एक्षे से मिक्स कर लेंगे अप दही की जगा मैयानोar अइस भी डाय सकते हैं इसके अलावा ओर टेस्टी बनानी के लिए एसमें बारी कटा हूआ हरी मिर्शी और बारी कटा हूआ फुदी नभी डाय सकते हैं तो यह मिक्षर हमारा रेडी है इससे साइड में रख देते हैं आपको खास जान रखना है पनीर वाला जो मिक्षर है इसमें पहले से ही आपको दही नहीं डालना है जब आपको सैंवीच एसेंबल करना हो तभी इसमें दही डालना है तो ब्रेड के ऊपर हम ग्रीन चटनी इसके उपर हम अनियन की स्लाइज रखेंगे इसके उपर टमाटर की स्लाइज रख देंगे कोकरी की स्लाइज इसके उपर रख देंगे हम सैन्विछ मसाला अगें इसके उपर हम केप्सिकम रख देंगे अगें थोड़ा सा हम सैंड्विच मसाला स्प्रिंकल कर देंगे इसके उपर हम रख देंगे ग्रेटेड चीज इसके उपर हम दूसरा स्लाइस रख देंगे और हलका सा इस तरह से प्रेस कर देंगे तब एक उपर भी हम बटर लगा देंगे इसके उपर हम सैन्वीश रख देंगे इसे हम पलट देते हैं दूसरी साइड भी हम पलट लेते हैं तो सैन्वीश हमारी रेडी है इससे चॉपिंग बॉर्ड के उपर रख देते हैं अब इसे हम कट कर लेते हैं सेंड़िच हमारी रेडी है इसे सवकल लेते हैं और इसके साथ मैंने सवकिया है ग्रीन चटनी और टामेटो केचाफ सुपर डिलिशेस एंड टेस्टी एपिक पनी सेंड़िच हमारी रेडी है आप ए रेसिपी जहरू ट्राइ करें और कमेंट सेक्शन में हमें बताई कि आपको ए रेसिपी कैसी लगी हमें आपकी कमेंट्स का इंतिजार रहेगा हमारी ओर एक चैनल है फूट कुट्टी और बा कमेंट्स का इंतिए हमें आपको ऑगurst, इंतिए हमे給 खूटी ऑगी हम आपको टे साल टेक्ट काराव dallay, टे साल ऑाल, चैसे जह हमें में मैंको थाब